तो आज हम जो दोस्तों करने वाले हैं ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लैंडमार्क केसेस है। आप अगर लॉ स्टूडेंट हो तो भाई फर्स्ट ईयर से ही आप ये केस पढ़ रहे होगे, Indian Contract Act जो आपको स्टार्ट होता है उसमें स्टार्टिंग में ही आएगा ये कि कॉन्ट्रैक्ट होने के लिए वो माइनर वाला है कि कौन कर सकता है कॉन्ट्रैक्ट, कौन नहीं कर सकता, वो कॉम्पिटेंट है या नहीं है। तो माइनर के बारे में अक्सर आप पढ़ते होंगे कि माइनर नहीं है, तो ये कहाँ से डिसाइड हुआ, VOID-ab-initio, ये सारे टर्म्स कहाँ से स्टार्ट हुए, तो इसी केस से स्टार्ट हुए। तो इसी केस को हम करने जा रहे हैं। तो without wasting your time let's get started. और पहले बता दिए कॉन्ट्रैक्ट क्या चीज है। ये कॉन्ट्रैक्ट में नहीं आता, सबके business law में आता आपका। यहाँ तक कि मैंने अभी भी कुछ महीने पहले वो एट्थ सेमेस्टर में एग्जाम दिया था इंटरनेशनल ट्रेड लॉ, उसके अंदर भी ये था। तो मतलब ये इतना इंपैक्ट करता है। और let's get started without wasting time.
तो हाय गाइस, आज हम करने वाले हैं Mohori Bibee v/s Dharmodas Ghosh. ये केस बहुत ज़्यादा फेमस है और इसको आज ये एक लैंडमार्क केस है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले यहाँ पे एक dharmodas Ghosh होते हैं, वो होता है माइनर और वो रहने वाला होता है हावड़ा का, रेजिडेंट होता है हावड़ा का, जो कि वेस्ट बंगाल में ही जगह है। ये नाम से ही पता चल रहा है वेस्ट बंगाली है। अब ये क्या होता है, इसके पास बहुत सारी मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टीज होते हैं। मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी उन्हें प्रॉपर्टी उन्हें कहते हैं जैसे मूवेबल एक जगह से दूसरी जगह पे हम ले जा सकते हैं, वो सारे मूवेबल में हो गए। और इमूवेबल जिसे हम एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा सकते, फॉर एग्जाम्पल हाउस नहीं ले जा सकते, रिंग उसे हम ले जा सकते हैं, तो वो मूवेबल प्रॉपर्टी हो गया। और यहाँ पे दूसरी तरफ है ब्रह्मदत्त। ये ब्रह्मदत्त जो आदमी है ये है क्या होता है, ये होता है मनी लेंडर। मनी लेंडर मतलब जो पैसे देता है किसी को उधार ऐसे, या कोई कुछ प्रॉपर्टी रख के, उसको कहते हैं हम ये। अब दूसरा जो हमारे सामने आता है इसका एक होता है एजेंट केदारनाथ। वैसे तो है तो यहाँ पे अटॉर्नी, पर हम इसको यहाँ पे सिंपल सिंप्लीफाइड सिंप्लीफाइड फॉर्म की तरह केदारनाथ को हम एजेंट लेके चलते हैं, ठीक है। ये प्रिंसिपल है और ये एजेंट है, मतलब ये इसका नौकर समझ के चलते हैं, काम कर रहा है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल। पर ये है एजेंट ही, आप लोग लिखना है तो एजेंट लिखना। अब यहाँ पे देखते हैं क्या सीन हुआ। धर्मोदास ने बीस हजार रुपए का डिमांड किया ब्रह्मदत्त से। अब ब्रह्मदत्त से बीस हजार रुपए मांगता है, तो ब्रह्मदत्त बोलता है ठीक है, उसके बदले में इसने ये अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी जो हाउस था ना वो रख देता है उस लोन के लिए बीस हजार के, और मॉर्टगेज कर देता है, मतलब उसको रखवा देता है गिरवी सा टाइप का यहाँ पे ब्रह्मदत्त के पास, और बदले में उसको आठ हजार रुपए एडवांस उसी वक्त मिल जाते हैं, ठीक है, आठ हजार। और बाकी जो बारह हजार तो वो बोलते हैं कि मेजोरिटी होने के बाद उसे मिल जाएगी। अब यहाँ पे इसकी एक गार्जियन होती है जिसका नाम होता है गोजेंद्र नंदनी। अब इसको ये बात बुरी लगती है, इसको लगता है कि ये सब कॉन्ट्रैक्ट हो गया, उसको जैसे उसको ये सब पता चलता है वो तुरंत नोटिस भिजवा देते हैं केदारनाथ को। केदारनाथ कौन था? ब्रह्मदत्त का एजेंट। इसको नोटिस भिजवा देते हैं। उस नोटिस में क्या लिखा होता है, धर्मोदास वाज अ माइनर, एक माइनर था वो, no transaction can be done with him, उसके साथ कोई ट्रांसेक्शन पैसे का लेन देन नहीं किया जा सकता। अब यहाँ पे आता है केदारनाथ। केदारनाथ भाई चालू था, एजेंट आदमी था, तो उसने क्या किया, एक डॉक्यूमेंट बनवा लिया जिसपे साइन भी करवा दिया धर्मोदास के, धर्मोदास के जो माइनर है, कि आठ हजार मैंने ले लिए हैं और बारह हजार मैं लेने वाला हूं आगे, जैसे मेजोरिटी ऑब्टेन कर लूंगा। अब यहाँ अब यहाँ पे आता है धर्मोदास की गार्जियन जो है वो क्या करती है, वो केस कर देती है लोअर कोर्ट में, और लोअर कोर्ट में कोर्ट में जब केस करती है उसी टाइम पे जो ब्रह्मदत्त होता है उसकी डेथ हो जाती है।
फिर उसकी जो वाइफ होती है Mohori Bibee, वो फिर CASE को आगे लेके चलती है। इस CASE में क्या होता है कि ये CASE यहाँ तक तो ये मर गया ना इसी के नाम से, क्योंकि आगे का पूरा जजमेंट तक भी नहीं रहा वो जिंदा, इसलिए इस CASE का नाम ही पड़ जाता है Mohori Bibee, यहाँ वाला उसकी वाइफ का नाम, और dharmodas Ghosh उस माइनर का नाम। ये इस CASE का नाम बनता कैसे, ये हमने देख लिया। अब आगे क्या होता है, यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे फिर अपील आगे आगे होती है, यहाँ पे वॉइड मिलता है, तो धर्मोदास के गार्जियन को बिल्कुल सेटिस्फाई नहीं होती जजमेंट से। आगे वो क्या करते हैं, कलकत्ता हाईकोर्ट पे प्लीड करते हैं, वहां पे भी वो सेटिस्फाई नहीं होती, फिर वो अपील कर देते हैं प्रिविसी काउंसिल में। उस टाइम पे ब्रिटिश इंडिया चल रहा था, ब्रिटिश इंडिया मतलब कि प्रिविसी काउंसिल था हाईएस्ट अथॉरिटी, हाईकोर्ट के बाद आप जा सकते हो। तो वो ये सारे फैक्ट्स देखने के बाद वहां पे और भी दो तीन चीज, केदारनाथ होता है ना, वो बहुत चंट आदमी होता है, वो चालू आदमी होता है, वो क्या करता है इस CASE को ना अपने फेवर में करने के लिए वो बोलता है कि ये वॉइडेबल एक कॉन्ट्रैक्ट है और इसके अंदर क्योंकि वॉइडेबल होगा तो उसे उसके पैसे मिल जाएंगे, इसलिए वो पूरी कोशिश करता है कि वॉइडेबल बन जाए। और साथ ही साथ वो ये भी कहता है कि जब कॉन्ट्रैक्ट जब हमसे लोन ले रहा था तो धर्मोदास ने हमसे झूठ बोला था, dharmodas Ghosh ने, कि वो एक मेजर है, इसीलिए उसके खिलाफ प्रिंसिपल ऑफ ईस्टॉपल लगना चाहिए। प्रिंसिपल ऑफ ईस्टॉपल मतलब होता है कि आपने जो बोल दिया उसी को मान के चलेंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपने कभी ये बोल दिया कभी वो बोल दिया, तो जो आपने बोल दिया ना ऑन रिकॉर्ड उसको हम लेके चलेंगे। तो यहाँ पे वो चाहता था कि वो मेजर मान लिया जाए, क्योंकि उसने कहा था, ऐसा वो कह रहा था केदारनाथ की मान लिया जाए ताकि उसका सारा फेवर हो जाए और फिर ये कॉन्ट्रैक्ट माइनर वाला रहेगा ही नहीं। तो वो बहुत चालू था। पर यहाँ पे कोर्ट ने बोला कि प्रिंसिपल ऑफ ईस्टॉपल लगेगा ही नहीं माइनर पे कभी भी, क्योंकि वो माइनर है, उसके मेंटली वो इतना डेवलप नहीं है। दूसरा ये जो CASE है ये है VOID-ab INITIO, क्योंकि हमारा माइनर के साथ कॉन्ट्रैक्ट कॉम्पिटेंट है ही नहीं, माइनर कॉम्पिटेंट है ही नहीं कॉन्ट्रैक्ट के लिए, इसीलिए अब इस CASE में ये जजमेंट आई थी कि जो VOID-ab INITIO माइनर के साथ कभी भी कॉन्ट्रैक्ट होगा, पहले तो होगा ही नहीं, अगर हो भी जाता है तो वो VOID-ab INITIO होगा, मतलब आप करने को कर लो पर वो शुरू से ही VOID-ab INITIO, मतलब वॉइड मतलब कि माना ही नहीं जाएगा शुरू से ही, चाहे आपने ये किया और सब कुछ प्रोसीजर फॉलो किया, पर वो वॉइड है। अब इसी के साथ हम करते हैं, हम उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा, और आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट लैंडमार्क केसेस में। और ये जो हमारा के ये पूरा का पूरा सिस्टम इंस्पायर्ड बाय है संजोग व्यास लॉ क्लासेस से।